गुड मॉर्निंग सुपरबात केमचो सलाम उम्मीद है आप सब लोग बहतर होंगे अपना ध्यान रखना होंगे अभी में आ मॉर्निंग में निकला हूं मैं ठीक है और वैसिकली यह कोनी फरस्ट का ट्रायल है उसमें मैं वाक कर रहा हूं बाकि आपको पता तो है भारती बच्चे सब सो रहे हैं बच्चे में तो बड़ा वाला बेटा तो आया नहीं छोटा वाले बेटा साथ में उसकी साथ 10th का स्कू सब्सक्राइब अधित्या आप सभी लोगों को थैंक्यू वेरी मच टार्गेट बेच में जो है वह बहुत ओवर हैल्मिंग रिस्पांस है आप लोगों का बच्चों ने बड़ी संख्या में अडिमिशन भी लिया है ठीक हो बिटा जो भरुसा आपने हम पर जता है ना उस सबसे अच्छा जो है वह का रैशियो सबसे अच्छा रिजर्ट जो है वह बगेर पर्चेस किया होँा रेजलट्स ट्रू ऑथेंटिक रिजल्ट ऑनेस्च वह ब्रुमाने रुमिंटर के पास है तो चाहते हैं कि इस चीज को और आगे बढ़ाएं इस बार हम बच्चे जो ह काफी improvement बायो मेंटरस के दर आना चीए इसलिए हम लोगों ने क्या किया कि वो बच्चे जो बहुत non-serious बच्चे थे जो आके सारे के सारे जो बैचेस को डिस्टरब करने का काम भी करते थे कई बच्चे से रहें जो एक-एक महीने का installment लेके आते थे या किसी के कहने में कभी-कभी installment ले लिया करते थे और उसके बाद जो है वो ऐसा बहुत देखा हम लोगों ने बहुत भुगता है उसके बाद हम लोगों ने भी जो है मंतली payment का option बंद किया है क्योंकि कारण यह होता है कि कई बच्चे बड़े non-serious होते हैं और वो क्या करते हैं वह एक महीने का 800 रुपया देखे सिस्टम में अंदर आ जाते हैं और उसके बाद सिस्टम में डिस्टरबेंस करते हैं ठीक है और वो चीश ठीक नहीं है मतलब एक educational organization के point of view से हमको चाहिए serious बच्चे हमको चाहिए पढ़ने वाले बच्चे हमने कहा ना we are here to not to entertain you we are here to train you ठीक हम आपके entertainment के लिए नहीं है हम आपको जो है वो train करने के लिए आपके selection के लिए और नीट का एक्जाम कोई हसी मजाक नहीं है कि आप रील बराते बाते डांस करते करते एक्जाम निकालने आप ठीके आप से उल्टी सीदी बाते करके इमोशनली खेल कर एक्जाम निकल वाले जाए यह पॉसिबल नहीं है एक्जाम में बहुत पढ़ना पड़ता है बहुत कॉम्पेटिशन है बीस लाग क्यास्प से उपर बच्चे बेठ रहे हैं नीट के अंदर तो इसलिए इसको एकदम हलके में लेना बंद कर दीजिए त क्योंकि देखिए जब हमारे पास ऑप्शन हमेसा जिंदगी में होते हैं तो हमेसा ऑप्शन की तरवी भाग रहे होते हैं मैं कहता हूँ एक बर आपने बायो मेंटर्स को मैं अपने अडिशन ले लिया फी जमा कर दीए बीच के पीछ पीछे पालेट कर देखना ही आपको स कि आप तो सब कुछ बहतर होगा अदरवाइस क्या होता है अदरवाइस होता यह है कि हम जो है वह इंग हम को कोई तो भी लीउर करता है और हम भाग जाते हैं ठीक हम थोड़ा लगा तो हम इंस्टोर्मेंट भरने की जाए हम धूसरा कोचिण इस्टुड ढूंड लेते हैं हम कहां से भर देंगे किस थीक हम तो भरी नहीं पर एकटा मैंने का ना सपोर्ट टीम आपको एक Google फॉर्म शेयर करें कि और उस Google फॉर्म में आपको जो है वह आपको कुछ कागज लगाने पड़ेंगे आपको और यह आप लीजिबल होंगे तो सपोर्ट टीम आपको यह माई का यह माई नहीं बोलूँगा मैं इंस्टॉल्मेंट का ओप्शन प्रोइट करेंगी जिसमें थोड़ी सी एक्स्ट्रा कॉस्ट भी होगी डिसकाउंट पुराने बच्चे को भी कोई डिसकाउंट उसमें नहीं मिल पाएगा मैं अभी बहुत जो है फैड़ाफ हो चुका हूं इन सब चीजों से कि बच्चों ने इस प्रकार से बाइमेंटर को ट्रीट किया है जो सीरेस बच्चे थे उन्होंने बाइमेंटर को यह बताईएगा ठीक है वही बच्चा आईएगा जो बच्चे को वाकरी में पढ़ना बहुत सीरियस है और बाइमेंटर इस बार बहुत सारे नई चीज़ें इंट्रीज कर रहा है वह चीजों में काफी पहले से बहुत इंप्रूब्व था मतला हम जो चीजें करते हैं बाकी के लिए बहुत हैल्प करता है हमारे अपना परिवारे साथ सत्र बच्चें कर रहे हैं जिसमें कि जिनको हम लोग पूर्ण तहा कंपूरिटली सारी फीस भरते हैं तो हमको कौन सी हम ना भरें तो क्या हो जाएगा बताओ पर हमारे उपर भी जिम्मधारी हैं बहुत सारी कि कि बच्चे ने लिखा कि सर आप रियल बिजिनिस कर रहे हैं बहुत बदंदा कर रहे हैं अब यह तुमारे सोचने का तरीका है ठीके बिजनिस करना होता है तो हम एक ओफ्राइं सेंटर खोल चुको है कोटा से हमें कई ऑफ़र आय कि जो जॉइन वेंचर करना चाहते हैं हम हम आप फ्राइं सेंटर खोल के सुरू हो चुके होते हैं आप से 80,000-70,000 फीस लेके प्यासार फीस लेके आपको लियूर करते हमने वह सब नहीं किया है यदि आम आप फीस को देखोगे तो पांच राट सो प्लस जीस्ट जीस्ट हमारे पास नहीं जाता है पांच राट सो आप डिवाइट करोगे तो आप पाओगे कि 20 रूपे पर दे से यादा फीस नहीं है अब यहाद इतना तो खर्चा करना पड़ेगा नीट की तहारी करने के लिए नहीं कर पा रहे इतना खर्चा तो मैं वहीं करना आपसे कि बाइमेंटर तो साथ है ना आपके लेकिन आप अब रही बात यहां कैसा लग रहा है मुझे तो यह बहुत सुन्दर जगे हैं यहां पर बहुत सारा कुछ है देखने को भी है एक प्रकार समझे कि यह हिमाले की वादियां है ठेंडी हरी और लेकिन बहुत दुख होता जब देखते हैं प्लास्टिक बेस्टेस को सब जग कई चीजें पड़ी है रोज आधा घंटा बीन कर इनको फेकता हूं मैं ठीक है क्या फर्क पड़ेगा इससे सर मैं क्या बताओ मैं मैं सोचता हूं मुझे अपराद बहुत लगता है कि हम इंसान लोग कैसे इन्वारिमेंट को डैमेज कर रहे हैं चलिए बटा थैंक यू व बच्टे इन्स्टड्रमेंट वाले बच्चे या इमई वाले बच्चे वगए वह बार रिट्रक्ट एक दो बढ़ा चले गए तो उससे सीटए खाली चली जाया करती थी इस बार लोग यह चीज नहीं चाहते हैं इस बार चाहते हैं जो बच्चा इस पर हम पूर्ण रता इसके लावा हम लोग इस पार फौर पी एम लाइव सिस्टम सुरू कर रहे हैं कि यह दिन चार बजे कोई ना कोई टीचर लाइब होगा जो आपके डाउड भी लेगा जो आपसे नहीं कोश्चन भी कराएगा आपसे कोश्चन भी पूछेगा तो बहुत सारी चीज़ हम करना चाहरे हैं इस बार बैटा हम चाहते हैं बिल्कु सीरस बच्चे बारे पास आये इतना तमाशा हो चुका इस समय न बनना ने जब जन्म होता है तो भी हमें डॉक्टर का अस्पताल का बिल भरना होता है ठीके बच्चे को नहीं बहुता है तो दिर इस नो फ्री लंच इन डिस वर्ल्ड और रही बात कि मुझसे की सर्व आप फ्री करते तो मैं फ्री करने को त्यार हूं आप मुझसे जितनी फैसलिटी यूज करता जितने एंपलाइउस क अपसे बूल दीजी अब सब्री काम कर लो मैं फ्री कर दूगा सब बसक्राइघ को जब बात करें हम लोग 20 पर ऐडे सूपर फीस नहीं लें पढ़ लेते बिटा और वही घर चाह जो सच में घर जाए अब आप हमको funding दिलवा दो कहीं से हजार दोजार क्रोड तो हम भी फिर वो काम करते हैं ठीक है तो चलिए all the best बैबाई